हेलो एवरीवन, मैं करुणा स्वागत करती हूँ आप सबका अपने चैनल पे। आज हम करने जा रहे हैं न्यूरल सिस्टम या फिर nervous system भी बोलते हैं इसको। तो न्यूरल सिस्टम जो है वो न्यूरॉन्स और ग्लियल सेल्स का बना हुआ होता है। किसका बना हुआ होता है? न्यूरॉन्स और ग्लियल सेल का। जो ये न्यूरॉन्स है ये अब 90% के आसपास बनाता है brain का पोर्शन, और कुछ बचा हुआ पोर्शन है ये ग्लियल सेल्स बनाती है। ठीक है, जो लोअर इनवर्टिब्रेट्स हैं जैसे हाइड्रा है, उसमें क्या होता है, नेटवर्क ऑफ न्यूरॉन्स होता है, मतलब कि स्पेसिफाइड नहीं होता जो न्यूरल सिस्टम है, nervous system है। ऐसे ही इंसेक्ट्स में भी कुछ ग्लिया गैंग्लियंस प्रेजेंट होते हैं, मतलब कि स्पेसिफाइड नहीं है, लेकिन जो वर्टिब्रेट्स है उसमें मोर डेवलप्ड है। ठीक है, तो चलिए हम देखते हैं। तो हम nervous system पढ़ने से पहले न्यूरॉन्स का स्ट्रक्चर देखते हैं, क्योंकि बेसिक और स्ट्रक्चरल जो यूनिट है nervous system की वो न्यूरॉन है। ठीक है, न्यूरॉन में क्या होता है, सेल बॉडी होती है, ठीक है, एक्सोन होता है और डेंड्राइट्स होते हैं। ठीक है, अब सेल बॉडी के अंदर क्या क्या होता है, ये वाला जो पोर्शन है इसको हम बोलते हैं सेल बॉडी। ठीक है, सेल बॉडी में क्या है, न्यूक्लियस है, ऐसे ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट होते हैं जिनको हम बोलते हैं निसल ग्रेन्यूल्स। ठीक है, ये जो ब्रांच स्ट्रक्चर दिख रहे हैं इनको हम बोलते हैं डेंड्राइट्स। ठीक है, ये क्या करते हैं, जो इम्पल्स हैं, सिग्नल है, उनको सेल बॉडी की तरफ लेके आते हैं। ठीक है, टुवर्ड्स the cell body. और जो एक्सोन है वो क्या करते हैं, ये जो इम्पल्स और सिग्नल है उसको लेके जाते हैं अवे फ्रॉम बॉडी। ठीक है, ये सेल बॉडी है इससे दूर लेके जाएंगे, ये सेल बॉडी के पास लेके आएंगे। ठीक है, अब एक्सोन की बात करें तो इसमें सेक्वन सेल्स होती है, माइलिनेटेड शीथ होती है। जिस एक्सोन पे ये माइलिन की शीथ होती है, ऐसे ऐसे ऐसे, ये उनको बोलते हैं माइलिनेटेड, और जिनके पास नहीं होती उनको बोलते हैं नॉन माइलिनेटेड। ठीक है, तो ये माइलिनेटेड जो शीथ है इनमें यहाँ बीच में नोड्स प्रेजेंट, नोड्स प्रेजेंट होते हैं जिनको बोलते हैं नोड्स ऑफ रेनवियर। आई बात समझ में? एक्सोन कहाँ जाके टर्मिनेट होता है, एक्सोन टर्मिनल में। ठीक है, यहाँ फिर होता है साइनेप्टिक नोब जिसमें क्या होते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर्स। ठीक है, अब एक बार फिर से बताती हूँ, जो न्यूरॉन है बेसिक और स्ट्रक्चरल यूनिट है nervous system की, brain की। तो इसमें क्या है, सेल बॉडी है, डेंड्राइट्स है, एक्सोन है। तो सेल बॉडी में हमने देखा न्यूक्लियस होता है और निसल ग्रेन्यूल्स होते हैं। अब इसमें सेंट्रियोल या फिर सेंट्रोसोम कुछ नहीं है, फिर सेल डिवीजन कैसे होता है, तो सेल डिवीजन नहीं होता। सेल डिवीजन नहीं होता है तो फिर brain कैंसर कैसे हो जाता है, जो ग्लियल सेल्स है, कुछ ग्लियल सेल्स उनमें होता है, तो उनमें जो डिवीजन होता है उसकी वजह से कैंसर होता है, ना कि न्यूरॉन की वजह से। ठीक है, अब देखो जो मैंने पीछे बताया है वही बता रखा है, नोट्स बनाना चाहो तो आप बना सकते हो। थ्री मेजर पार्ट्स हैं, सेल बॉडी, डेंड्राइट्स, एक्सोन। अभी मैंने बताया निसल ग्रेन्यूल्स होते हैं, ठीक है, निसल ग्रेन्यूल्स डेंड्राइट्स में भी होते हैं, ठीक है, जो कि ये जो ब्रांच स्ट्रक्चर है ना इनमें भी निसल ग्रेन्यूल्स होते हैं, ये कह रहा है, ठीक है। ये बता दिया साइनेप्टिक नोब, ठीक है, साइनेप्टिक नोब, साइनेप्टिक वेसिकल्स, उसमें क्या होते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर। ये हम इम्पल्स का कंडक्शन पढ़ेंगे ना तब वहां काम आएगा, ठीक है। अब देखो ये थ्री टाइप्स के होते हैं न्यूरॉन्स, थ्री टाइप्स के होते हैं, मल्टीपोलर, बाइपोलर और यूनिपोलर। जो मल्टीपोलर होते हैं उसमें एक्सोन जो होता है वो वन होता है, लेकिन डेंड्राइट्स टू और मोर हो सकते हैं, मतलब दो और दो से ज्यादा हो सकते हैं। और कहाँ पाए जाते हैं ये, सेरिब्रल कॉर्टेक्स में, ठीक है। बाइपोलर यानी कि दो, एक एक्सोन और एक डेंड्राइट, ठीक है, कहाँ, रेटिना ऑफ आई में होता है, ठीक है। यूनिपोलर एक ही होता है, cell body with one axon only, dendrites नहीं होता है इसमें, ठीक है। ये कहाँ होता है, एम्ब्रियोनिक स्टेज में, ठीक है। एक्सोन अभी मैंने बताया कि टू टाइप्स के हो सकते हैं, अगर माइलिन शीथ प्रेजेंट है तो माइलिनेटेड और नहीं है तो नॉन माइलिनेटेड, ठीक है। अब देखो जो nervous system है उसको क्लासीफाई, जो nervous system है उसको क्लासीफाई किया गया है central nervous system, autonomic nervous system और पेरिफेरल nervous system. जो सेंट्रल nervous system है उसमें है स्पाइनल कॉर्ड और brain, ऑटोनोमस में है पैरासिम्पैथेटिक nervous system और सिंपैथेटिक nervous system, और पेरिफेरल में है क्रेनियल नर्व्स और स्पाइनल नर्व्स। तो पहले हम सेंट्रल की बात कर लेते हैं, सेंट्रल में brain को लेकर चलते हैं, ठीक है। तो देखिए brain क्या है, सेंट्रल इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग ऑर्गन है हमारी बॉडी का, act as command and control system, ठीक है। ये सारे जो फंक्शंस हैं उनको कंट्रोल करते हैं brain के जो डिफरेंट पोर्शंस होते हैं, डिफरेंट पार्ट्स होते हैं, वो कंट्रोल करते हैं, ठीक है। जैसे वॉलेंट्री मूवमेंट है, बैलेंस ऑफ बॉडी है, voluntary movement, balance of body, functioning of vital involuntary organs, ठीक है। ये सारा कौन कंट्रोल करता है, brain. आइए देखते हैं कैसे कौन सा पोर्शन क्या करता है। तो brain में भी फोर brain, मिड brain और हैंड brain, मिड brain और हैंड brain तीन होते हैं। फोर brain में कौन कौन से हैं, सेरिब्रम, थैलेमस और हाइपोथैलेमस। तो चलिए पहले हम इनको ही देखते हैं। देखो brain अंदर से कवर रहता है, इनसाइड स्कल, स्कल के अंदर भी brain की कवरिंग होती है, उनको मेनिंजेस बोलते हैं। तो कितनी होती है, तीन होती है। आउटर को डूरा बोलते हैं, मिडल को आर्किनोइड बोलते हैं और इनर को पिया मैटर बोलते हैं। देखो जो आउटर है उसको ड्यूरा मैटर बोलते हैं, मिडल है उसको आर्के आर्केनोइड बोलते हैं, और जो इनर है उसको पियामीटर बोलते हैं, ठीक है। brain की कवरिंग है मेनिंजिस, स्कल के अंदर जो कवरिंग है brain की उसको। अब देखो ये वही बता दिया, fore brain, mid brain, hind brain. इसमें एक एक करके हम देखते हैं फोर brain के पार्ट्स, ठीक है। तो सेरिब्रम है ये मेजर पोर्शन बनाता है फोर brain का, जो ये है टू हाफ्स में डिवाइड होते हैं, लेफ्ट और राइट सेरिब्रल हेमिस्फीयर में, ठीक है। ये हेमिस्फीयर एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं with the help of corpus callosum. देखो ये दिखाया हुआ है कॉर्पस कोलोजम, ठीक है। इसमें जो लोब्स हैं वो देखो, फ्रंटल लोब्स हैं, उसका क्या फंक्शन है, it execute function of speech, planning, reasoning, problem solving activities, movement of body organ, ठीक है। अब नेक्स्ट है पैराइटल लोब, ये क्या करता है, परसेप्शन ऑफ स्टिमुलाई, जैसे कि टेम्परेचर को, टच को, टेस्ट को, ठीक है। फिर है ओसीपिटल, नाम से ही पता चल रहा है, it is related to visual processing, जो देखने में हेल्प करे, ठीक है। Temporal lobe related to perception and recognition of memory, ठीक है, इमोशंस, ऑडिटरी स्टिमुलस, ठीक है। ये देखो ये दिखाए हुए हैं फ्रंटल लोब, ओसीपिटल लोब, ठीक है, ये रहा पैराइटल लोब, और यहाँ पे दिखा नहीं रखा, यहाँ पे होता है टेम्पोरल लोब, कौन सा, टेम्पोरल लोब, ठीक है, इस साइड होता है। हम्म, तो चलिए ये नेक्स्ट हमने देखा सेरिब्रम, अभी नेक्स्ट है थैलेमस, ठीक है। इसका क्या रोल है, it relay sensory information from sense organ, eyes, nose, skin, ear, eyes, ठीक है। Also responsible for motor information, transmitting motor information, sensory और मोटर दोनों में हेल्प करता है, ठीक है। सेंसरी क्या होते हैं, जो इम्पल्स और जो सेंसरी इम्पल्स brain तक जाते हैं, और मोटर जो brain से ऑर्गन तक आते हैं, ठीक है। और इसका क्या फंक्शन है, रिस्पॉन्सिबल टू स्टोर मेमोरीज, ठीक है, मेमोरी को स्टोर करने में काम आता है। कौन सा, थैलेमस जो पोर्शन है फोर brain का वो, ठीक है। फिर है hypothalamus, it is located below thalamus, ठीक है, अबव द पिट्यूटरी ग्लैंड। इसके फंक्शन क्या है, इट मेंटेन होम्योस्टेसिस, मतलब कि बॉडी के टेम्परेचर को कंट्रोल करके रखता है, नॉर्मल करके रखता है, ठीक है।
वैरायटी ऑफ सिग्नल्स को रिस्पॉन्ड करता है, जैसे थ्रस्ट है, हंगर है, ठीक है, ईटिंग, स्मेल, और हमारी बॉडी में हार्मोन्स के सर्कुलेशन को कंट्रोल करके रखता है, ठीक है। काफ़ी सारे हार्मोन्स रिलीज करता है, काफ़ी सारे हार्मोन्स रिलीज करता है। ऑक्सीटोसिन है, थायराइड ग्लैंड है, ग्रोथ हार्मोन है, प्रोलैक्टिन है, डोपामाइन है, ठीक है। चलिए, ये था फोर brain. फोर brain में हमने पढ़ा सेरिब्रम, लोब्स पढ़े, थैलेमस पढ़ा, हाइपोथैलेमस पढ़ा। अब हम आ गए मिड brain पे, ठीक है। ये कहाँ होता है? Between thalamus of forebrain and pons of hind brain, ठीक है। एक कैनाल होती है जिसको सेरिब्रल एक्विडक्ट बोलते हैं, जो कहाँ से पास होती है? मिड brain से, ठीक है। इसके जो डोर्सल पोर्शन है उसमें चार स्वेलिंग्स होती है जिसको हम बोलते हैं कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिया, ठीक है। कहाँ होता है कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिया, कोई आपसे पूछेगा तो मिड brain में होता है, ठीक है। अब है हाइंड brain, इसमें है सेरिबेलम, मेडुला ओब्लोंगेटा और पोन्स। सेरिबेलम इसको लिटिल brain भी बोलते हैं, छोटा दिमाग, ठीक है। इसमें भी दो हेमिस्फीयर होते हैं, आउटर जो है वो ग्रे कलर का होता है और उसके बोलते हैं कोर्टेक्स, इनर वाइट कलर का होता है उसको मेडुला बोलते हैं। ये जो हमारी बॉडी का बैलेंसिंग है उसमें हेल्प करता है, बैलेंस, बैलेंसिंग में balance during walking, running, reading, swimming, ठीक है। वॉलेंट्री मूवमेंट को भी कंट्रोल करता है, ठीक है। मेडुला ओब्लोंगेटा, ठीक है। Medulla oblongata is located below the cerebellum, cerebellum के नीचे की साइड होता है, ठीक है। और ये क्या करता है? कंट्रोल करता है हार्ट बीट को, ब्रीदिंग को और डाइजेशन को। नेक्स्ट है जो हैंड brain का पोर्शन है वो है पोन्स। ये क्या करता है? Control sleeping cycle, sleeping cycle को कंट्रोल करता है। और क्या कंट्रोल करता है? Magnitude and frequency of respiration, ठीक है। अब जो सेंट्रल nervous system था उसमें हमने brain देखा, अब नेक्स्ट क्या था उसमें? स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। स्पाइनल कॉर्ड क्या करता है? Spinal cord which serve as communication link between the brain and peripheral nervous system. Link की तरह काम करता है किस किस के बीच में? brain और पेरिफेरल nervous system के बीच में, ठीक है। इससे इकतीस पेयर नर्व्स निकलती हैं जिनको स्पाइनल नर्व्स बोलते हैं। ये अभी हम देखेंगे पेरिफेरल nervous system में। अब देखो, अब हमने ये देख लिया, ये देख लिया, अब हम ऑटोनोमस nervous system में ये देखेंगे सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक। फिर हम पेरिफेरल nervous system में देखेंगे क्रेनियल नर्व और स्पाइनल नर्व्स। तो चलिए देखते हैं।
पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक। पैरासिम्पैथेटिक जो काम करेगा उसके उल्टा ये काम करेगा, दोनों अगेंस्ट है, एक दूसरे के अपोजिट है, ठीक है। जो ट्रंक है उससे निकलती है उस तो उसको हम बोलते हैं सिंपैथेटिक। तो देखिए सिंपैथेटिक वाले पोर्शन से है तो ये क्या करती है, प्यूपिल को डायलेट करती है, सलाइवेशन को इनहिबिट करती है। इसके अपोजिट ये क्या करेगा, ये प्यूपिल का कॉन्ट्रैक्शन करेगा, ये सलाइवा को स्टिमुलेट करेगा। अब ये देखिए रिलैक्स कर रहा है ब्रोंकी को, तो ये क्या करेगा, कॉन्स्ट्रिक्ट करेगा, ठीक है। ये क्या कर रहा है, हार्ट बीट को इंक्रीज करेगा, तो ये क्या करेगा, हार्ट बीट को स्लो करेगा। ये क्या करेगा, डाइजेशन को स्लो करेगा, तो ये स्टिमुलेट करेगा, ठीक है। इसके एंटी है ये, ठीक है, ठीक है। तो इनको आप पढ़ लीजिएगा ध्यान से। ये है स्पाइनल कॉर्ड, ये इससे क्या निकलती है, ये अब हमारा आ गया पेरिफेरल। इसमें हम स्पाइनल नर्व्स देखेंगे और क्रेनियल नर्व्स देखेंगे। स्पाइनल नर्व्स हैं थर्टी वन पेयर, देखो इस रीजन से निकलती हैं आठ, इससे बारह, इससे पाँच, इससे पाँच और इससे एक, तो टोटल कितनी हो गई थर्टी वन पेयर, ठीक है। अब हम क्रेनियल नर्व्स की बात करें तो ये कितनी होती है, ट्वेल्व पेयर, ठीक है। देखो वन से अगर बात करें तो पहली का नाम है ओल्फैक्टरी, इसका दूसरी का नाम है ऑप्टिक, तीसरी का नाम है ओक्यूलोमोटर, फोर्थ का है ट्रोक्लियर, फिफ्थ का है ट्राइजेमिनल, सिक्स्थ का है एब्डुसेंस, सेवन्थ का है फेशियल, एट्थ का है ऑडिटरी और वेस्टिबुलो कोक्लियर भी बोलते हैं इसको, नाइन्थ का है ग्लोसोफेरेंजियल, टेंथ का है वैगस नर्व, इलेवेंथ का है स्पाइनल एसेसरी नर्व और ट्वेल्थ का है हाइपोग्लोसल नर्व्स। और ये इनके फंक्शन दे रखे हैं, इनके नाम के अकॉर्डिंग ही। ऑल्फैक्टरी स्मेल में, स्मेल को सेंस करने में हेल्प करेगा, ऑप्टिक विजन में, और ये आई मूवमेंट में हेल्प करेंगे, ठीक है। ये फेस और माउथ के मूवमेंट में हेल्प करेंगे, मास्टिकेशन में हेल्प करेंगे। ये ऑडिटरी है तो हियरिंग में हेल्प करेंगे, ठीक है। ये टंग वाले एरिया में सेंसेशन में हेल्प करेंगे, ठीक है। ग्लोसो मतलब टंग वाला रीजन, ठीक है। वेगस जो है गट वाले पोर्शन में, कार्डियक फंक्शन में, ठीक है। ये सारे फंक्शन आप पढ़ लीजिएगा ध्यान से। तो ये था हमारा चैप्टर nervous system का। उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ में आया होगा, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.